Hello everyone, welcome to Doubtnut and welcome to your computer application class. तो बच्चों मेरा नाम है आकर्ष और मैं आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन मेंटर। तो बच्चों आज का सेशन मैं आपके लिए लेके आया हूं कि बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से अगर बात करें तो बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए डेफिनेशंस, जो हमारी Internet Basics की डेफिनेशंस हैं, जैसे कि हमारी बात करें ब्लॉगिंग क्या होती है, ब्लॉगर्स क्या होता है, वेबसाइट्स क्या होती है, वेब पेज क्या होता है, वेब सर्वर, तो इन पे रिलेटेड डेफिनेशंस आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं, जिसे हम Internet Terminologies भी बोलते हैं। ठीक है, तो ये बोर्ड के अकॉर्डिंग अगर एग्जाम की बात करूं, बोर्ड के एग्जाम के अकॉर्डिंग, तो वहां पे बहुत ही ज़्यादा डेफिनेशंस पूछी जाएंगी, क्योंकि इस बार जो पेपर है वो सब्जेक्टिव पेपर है, तो आपसे दो नंबर, तीन नंबर या टू मार्क्स या थ्री मार्क्स के अंदर आपसे डेफिनेशंस पूछी जा सकती हैं। और कुछ फुल फॉर्म्स भी हम देखने वाले हैं कि जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एग्जाम में फुल फॉर्म्स भी पूछे जा सकते हैं, तो आपको उनको भी याद रखना है। तो चलिए देखते हैं और बात करेंगे Internet Terminologies की कि Internet Terminologies क्या होती हैं। तो अभी तक जितना आपने पढ़ा इंटरनेट के बारे में, तो इंटरनेट के अंदर कुछ टर्म्स होते हैं, कुछ टर्मिनोलॉजीज होती हैं, तो उसको हम इस लेक्चर के अंदर देखेंगे और समझेंगे। ठीक है, तो और बोर्ड के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेशन है, बहुत ही बढ़िया। आपको यहाँ से डेफिनेशंस के बारे में पता चलेगा, किस तरह से आपको डेफिनेशंस लिखनी है अगर कोई भी टर्म्स आपसे पूछा जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। और लेक्चर में सबसे पहले हम बात करेंगे वेब पेज की, कि बच्चे वेब पेज क्या है। अगर एग्जाम के अंदर डेफिनेशन आ जाए कि वेब पेज क्या है, आप डिफाइन करिए, तो आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं। ये डेफिनेशन मैंने लिखी हुई है यहाँ पे, ठीक है, कि वेब पेज क्या है। वेब पेज भी एक डॉक्यूमेंट है, बट ये डॉक्यूमेंट कैसा है, ये इंटरनेट पे ओपन होने वाला डॉक्यूमेंट है, वेब ब्राउजर पे ओपन होने वाला डॉक्यूमेंट है, जिसे हम एचटीएमएल डॉक्यूमेंट भी बोलते हैं। तो web page a document which can be displayed in web browser such as, तो वेब पेज क्या है, एक एचटीएमएल डॉक्यूमेंट है जो कि वेब ब्राउजर पे डिस्प्ले होता है। जब भी आप कुछ इंटरनेट पे सर्च करते हैं तो आपको वो वेब पेजेस के फॉर्म में डिस्प्ले कराता है वेब ब्राउजर। और वेब ब्राउजर आपको पता है बहुत सारे वेब ब्राउजर हैं, फायरफॉक्स है, गूगल क्रोम है, ओपेरा, ठीक है, Microsoft Internet Explorer, Edge, Apple Safari, ये सब क्या है, वेब ब्राउजर है। तो वेब पेज का ये डेफिनेशन पूछे तो क्या है, एक डॉक्यूमेंट है जो कि वेब ब्राउजर पे डिस्प्ले होता है। और ये वेब पेज को हम एचटीएमएल डॉक्यूमेंट भी बोलते हैं, इस बात को भी आप ध्यान रख सकते हैं। ठीक है, वेब पेज का जो फाइल एक्सटेंशन होता है वो डॉट एचटीएमएल होता है, ये भी एक बात याद रख सकते हैं। तो जितने भी वेब पेजेस की डिजाइनिंग की जाती है, जो वेब पेज डेवलप किए जाते हैं, वो एचटीएमएल के थ्रू डेवलप किए जाते हैं। फिर अगला जो टर्म आता है हमारा इंटरनेट टर्मिनोलॉजी का, वेबसाइट। अब वेबसाइट क्या है, अगर मैं बात करूं तो इंटरनेट पे आप जब भी कुछ सर्च करते हैं तो वेब पेजेस के फॉर्म में मिलता है, और बहुत सारी वेबसाइट्स भी इंटरनेट पे अवेलेबल है। तो वेबसाइट्स एक्चुअली है क्या, websites the collection group of web pages. कई सारे वेब पेजेस का एक ग्रुप है, एक कलेक्शन है, और उनसे मिलकर जो बनती है उन्हें वेबसाइट या साइट भी बोलते हैं।
Website a collection of web pages which are group together and usually connected together. तो वेबसाइट्स के अंदर जो पेजेस होते हैं, जो वेब पेजेस होते हैं, वो एक दूसरे से क्या होते हैं, इंटरलिंक्ड होते हैं और दो एक दूसरे से क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। तभी तो आप वेब पेज, जब तभी तो आप वेबसाइट्स के अंदर वन वेब पेज से अनदर वेब पेज पे मूव कर पाते हो, क्योंकि वो क्या होते हैं, वो सब आपस में क्या होते हैं, लिंक होते हैं, इंटरलिंकिंग होती है और वो लिंक्स के थ्रू, हाइपर लिंक्स के थ्रू, एंकर टैग के थ्रू जो हम एचटीएमएल के अंदर पढ़ते हैं, उनसे क्या किए जाते हैं, लिंक किया जाता है। तो सिंपल सी डेफिनेशन यहां बन जाती है कि website is a collection of web pages which are grouped together and usually connected together in various ways, और उसी को हम क्या बोलते हैं, वेबसाइट बोलते हैं या आप साइट बोलते हैं। क्लियर? फिर एक और टर्म आता है हमारे पास, यहां पे क्या टर्म आता है बच्चे, ठीक है, वेब सर्वर। अगर हम बात करें वेब सर्वर की, देखिए जो भी आप इंटरनेट पे सर्च करते हैं वो वेब पेजेस की फॉर्म में मिलता है, वो वेबसाइट्स भी हो सकती है। अब उन वेब पेजेस को स्टोर कौन करता है, कहां पे जाते हैं वो वेब पेजेस? वो वेब पेजेस रहते हैं वेब सर्वर पे। जब आप कोई भी वेब पेजेस की रिक्वेस्ट करते हो वेब ब्राउजर के थ्रू, तो वेब ब्राउजर आपकी रिक्वेस्ट लेके कहां जाता है, वेब सर्वर के पास जाता है, और वेब सर्वर से आपकी की गई रिक्वेस्ट के थ्रू जो भी इंफॉर्मेशन मिलती है उसको आपके लिए लेके आता है और वेब ब्राउजर पे क्या कराता है, डिस्प्ले कराता है। तो वेब सर्वर एक तरह का कंप्यूटर होता है जो कि वेब पेजेस और वेबसाइट्स को क्या करता है, स्टोर करके रखता है, और जब भी कोई यूजर उसको रिक्वेस्ट करता है तो उनको वो डिलीवर कर देता है। Web server is a computer that runs websites, that store website, runs website. It is a computer program that distributes web pages as they are request. ठीक है, ये क्या करता है, जब कोई भी यूजर इंटरनेट पे किसी भी वेब पेजेस या किसी भी वेबसाइट्स की रिक्वेस्ट करता है तो उसकी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करके उसको वेब पेजेस या वेबसाइट डिस्प्ले डिलीवर कर देता है, जिससे कि यूजर उस वेबसाइट या वेब पेजेस को देख सके और उस पर इंफॉर्मेशन ले सके। The basic objective of the web server to store, to store, process and deliver web pages to the user. काम क्या है वेब सर्वर का? एक कंप्यूटर है कि वो यूजर की एक रिक्वेस्ट लेता है, एक्सेप्ट करता है और रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग यूजर को वेब पेजेस या वेबसाइट्स डिलीवर करता है। तो ये बेसिक ऑब्जेक्टिव है वेब सर्वर का। और ये एक तरह का कंप्यूटर होता है, एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम भी हो सकता है, एक हार्डवेयर भी हो सकता है वेब सर्वर। तो ये डेफिनेशंस आप लिख सकते हैं अगर आपके एग्जाम्स में पूछी जाए तो। फिर आता है क्या वेब क्लाइंट। अब ये क्या है, ये वेब क्लाइंट क्या चीज है? देखिए वेब क्लाइंट क्या है कि जब आप कभी भी यूजर को, यूजर जो होता है, जैसे यूजर कौन है, आप और हम यूजर हैं। आपने क्या किया, इंटरनेट ओपन किया, आपने इंटरनेट चलाना चालू किया, आपने रिक्वेस्ट करी, वो रिक्वेस्ट कहां गई, वेब सर्वर पे गई। वेब सर्वर से जो भी हमें मिला, जो भी हमें मिला वो इंफॉर्मेशन हमने ली।
तो वेब क्लाइंट एक प्रोग्राम है, एक एप्लीकेशन है, एक सॉफ्टवेयर है बच्चों। क्या है? एक सॉफ्टवेयर है, एक एप्लीकेशन है। अब web client is an application program और वेब ब्राउजर, हम इसको वेब ब्राउजर भी बोलते हैं, ठीक है। इसको यूज कौन करता है? हम ही, हम यूजर्स यूज करते हैं, इसको हम वेब ब्राउजर भी बोल सकते हैं। That communicates with the web server. तो ये क्या करता है, जब आप रिक्वेस्ट करते हैं तो वेब सर्वर से कम्युनिकेट करता है using HTTP protocol, hyper text transfer protocol के थ्रू क्या करता है, कम्युनिकेट करता है। Web client acts a interface between server and clients. तो वेब है क्या वेब क्लाइंट? ये अगर लेट सपोज मैं कहूं ये यूजर है, ठीक है, और ये सर्वर है, तो बीच में यहां बैठा है वेब क्लाइंट, जो कि जो कि क्या है बच्चे, जो कि आपका यूजर और सर्वर के बीच में एक इंटरफेस की तरह काम कर रहा है, एक इंटरफेस की तरह काम कर रहा है कि इन दोनों की बातें एक दूसरे को समझा रहा है। तो यहां वही बात बोला गया है कि web client act as an interface between server and client through which message are sent to the server, it's collect the process data from the server. तो क्या है कि भाई यूजर जब रिक्वेस्ट करता है तो ये वेब क्लाइंट इसकी रिक्वेस्ट को लेके वेब सर्वर पे जाता है, और जब वेब सर्वर इसको डेटा देता है तो ये डेटा लेके यूजर को डिस्प्ले कराता है। तो ये वेब ब्राउजर भी बोला जाता है वेब क्लाइंट को। और इसको इंस्टॉल कहाँ करते हैं? इसको इंस्टॉल यूजर अपनी मशीन में करता है। जैसे मैं यूजर हूं, मेरे पास कंप्यूटर है या आपके पास मोबाइल है, तो आप वहां पे इसको इंस्टॉल करते हैं। अगर मैं नाम लूं गूगल क्रोम, ये सब क्या है, वेब क्लाइंट या वेब ब्राउजर है, जो कि आपकी रिक्वेस्ट लेके कहां जा रहे हैं, सर्वर पे जा रहे हैं, और सर्वर से डेटा लेके आपको डिस्प्ले कराता है, ठीक है। एक और टर्म आता है फिर यूआरएल। यूआरएल क्या है? यूआरएल एक एड्रेस होता है। पहले तो यूआरएल का फुल फॉर्म याद रखना, जिसको हम बोलते हैं यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। आप इंटरनेट पे जाते हैं, इंटरनेट पे बहुत सारे वेब पेजेस, बहुत सारी वेबसाइट्स अवेलेबल है, और उस वेबसाइट्स में हर एक वेबसाइट या एक वेब पेजेस का एक एड्रेस होता है जिसके थ्रू उनको हम इंटरनेट पे फाइंड कर सकते हैं इजीली तरीके से। तो उसी को हम बोलते हैं यूआरएल। जैसे दुनिया में बहुत सारे इंसान हैं जो लोग रहते हैं दुनिया में, उनके घर है, हर घर का एक एड्रेस है, तो उनके एड्रेस के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, हम ढूंढने में आसानी होता है। जब आप किसी को पोस्ट ऑफिस के थ्रू कुछ लेटर या कोई एप्लीकेशन सेंड करते हैं तो आप एड्रेस लिखते हैं। वैसे ही वेब पेजेस, इंटरनेट पे जितने भी वेब पेजेस उनका एक यूआरएल होता है जिसको हम वेब एड्रेस भी बोलते हैं। तो यूआरएल को हम वेब एड्रेस भी बोलते हैं, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अगर डेफिनेशन वेब एड्रेस या यूआरएल के नाम से आ जाए तो आप समझिएगा कि क्या करना है। क्लियर? तो यूआरएल का फुल फॉर्म क्या है? Uniform resource locator. One marks का क्वेश्चन यहां से बन सकता है। Is a unique identifier used to locate resource on the internet. तो इंटरनेट पर रिसोर्स किस फॉर्म में होता है? वेब पेजेस की फॉर्म में होता है जो भी रिसोर्स होता है। तो उस रिसोर्सेज को फाइंड करने के लिए हमें यूआरएल की जरूरत पड़ती है।
It is also referred to as a web address, इसको वेब एड्रेस भी बोलते हैं। URL consist of multiple parts including protocol and domain name. जैसे अगर मैं बात करूं कि H T T P S W W dot bank of India, ठीक है, डॉट कॉम, ये एक यूआरएल है, ये एक वेबसाइट का नाम भी यूआरएल है। तो यूआरएल के अंदर एक्चुअली होता क्या है, यूआरएल के अंदर बच्चों क्या होता है, यूआरएल के अंदर होता है प्रोटोकॉल और डोमेन नेम, जिसका नाम है, जिसको आप सर्च कर रहे हैं इसको हम डोमेन नेम बोलते हैं, जिनको हम ढूंढ रहे हैं, और इसमें होता है प्रोटोकॉल। इसमें क्या होता है, प्रोटोकॉल, क्योंकि इंटरनेट पे जो भी डेटा ट्रांसफर होता है वो एक प्रोटोकॉल के तहत, मतलब प्रोटोकॉल के अंडर रह के डेटा ट्रांसमिशन होता है। तो ये थी सिंपल सी बात। चलिए आगे चलते हैं। आगे क्या टर्मिनोलॉजी है, ब्लॉग क्या होते हैं, ये भी पूछा जा सकता है, व्हाट इज ब्लॉग। तो ब्लॉग क्या है, एक्चुअली ब्लॉग क्या है, इंफॉर्मेशन है, वेबसाइट्स के फॉर्म में क्या है, इंफॉर्मेशन है, ठीक है। ब्लॉग, अब blog and version of web blog, blog को हम वेब ब्लॉग भी बोलते हैं, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। Is an online journal informational website displaying information. Blog actually होते हैं क्या, किसी भी रिलेटेड इंफॉर्मेशन से, किसी भी टॉपिक पे इंफॉर्मेशन वेबसाइट्स के थ्रू डिस्प्ले करवाना वो ब्लॉग होता है। जैसे कि मान लीजिए कोई, कुछ लोग पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट रखते हैं तो पॉलिटिक्स पे ब्लॉग लिखते हैं, कुछ लोग फूड में इंटरेस्ट रखते हैं तो फूड में ब्लॉग लिखते हैं, कुछ लोग ट्रैवल में इंटरेस्ट रखते हैं तो ट्रैवल के ऊपर ब्लॉग लिखते हैं। तो ब्लॉग एक्चुअली में एक वेबसाइट होते हैं जहां पे लोग लिखते हैं, राइट करते हैं और इंफॉर्मेशन को डिलीवर करते हैं लोगों में, ठीक है। It is a platform where writer और group of writers share their views on individual subject. तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे राइटर्स क्या करते हैं, अपने व्यूज या ग्रुप ऑफ राइटर्स अपने व्यूज उस प्लेटफॉर्म पे शेयर करते हैं, जिसको लोग को पढ़ना होता है और जिनको इंटरेस्ट होता है वो इंटरेस्ट टॉपिक पे भी काम करते हैं, ठीक है। किसी भी टॉपिक भी हो सकता है, वो पॉलिटिकल टॉपिक हो सकता है, वो आ, किसी भी तरीके का टॉपिक हो सकता है, उस सब तरह के ब्लॉग्स लिखे जाते हैं इंटरनेट। ब्लॉग होते हैं वेबसाइट्स। और ब्लॉगर कौन होते हैं, जो इन ब्लॉग को लिखते हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम, ब्लॉगर बोलते हैं। A blogger is someone who writes regularly for online journal और वेबसाइट। जो ब्लॉगर वो होते हैं जो कि डेली लिखते हैं किसी वेबसाइट के लिए, किसी ऑनलाइन जर्नल के लिए, ठीक है, तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, ब्लॉगर बोलते हैं। तो ये एक एक मार्क्स में, दो दो मार्क्स में ये डेफिनेशंस, ये क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे चलते हैं। आगे क्या बात करते हैं, न्यूज ग्रुप। न्यूज ग्रुप क्या है, एक फोरम है, ऑनलाइन फोरम है जहां पे लोग कलेक्ट होते हैं और एक टॉपिक पे डिस्कशन करते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, न्यूज ग्रुप बोलते हैं। ब्लॉग क्या है, ब्लॉग एक वेबसाइट है जहां पे एक राइटर अपने पॉइंट ऑफ व्यू प्रेजेंट करता है, बट न्यूज ग्रुप क्या है, जहां पे मल्टीपल लोग आके अपने पॉइंट ऑफ व्यू किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट या टॉपिक पे ओपिनियन देते हैं।
ठीक है, तो इन बात का ध्यान रखना है कि न्यूज ग्रुप क्या है, इंटरनेट बेस्ड डिस्कशन ग्रुप है ये एक तो, where people post messages concerning whatever topic around the which group is organise, which the group is organised. किसी भी टॉपिक पे ग्रुप डिस्कशन होता है, किसी भी टॉपिक पे हो सकता है, वो पॉलिटिक्स से हो सकता है, वो किसी भी टॉपिक पे डिस्कशन हो सकता है। तो ये ऑनलाइन डिस्कशन फोरम है जिसे हम बोलते हैं न्यूज ग्रुप। ठीक है, न्यूज ग्रुप्स भी बोल सकते हैं। ये हो गया। तो ये definition one one marks two two marks में आ सकती है। ईमेल, ईमेल क्या है? ईमेल का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रॉनिक मेल। ये क्या है? मैसेज सेंडिंग और रिसीविंग का। ठीक है, आप डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक मैसेज अगर एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह या नेटवर्क में सेंड कर रहे हैं तो ईमेल के थ्रू कर रहे हैं। तो email is in full electronic mail message transmitted and received by digital computers. तो आप कंप्यूटर्स के थ्रू क्या कर रहे हैं? ईमेल कर रहे हैं, डिजिटल मैसेजेस हैं यहाँ पे ईमेल में। तो ईमेल एक क्या एक सर्विस है जिसके थ्रू आप लोगों से कम्युनिकेट कर रहे हैं और मैसेज एक दूसरी जगह पे सेंड कर रहे हैं through a network. An email system allows a computer user on a network to send text, graphics, sound, animated images to other user. तो जैसे कि मैं आपको मेल करना चाहता हूं तो ईमेल एक सिस्टम है हम आप और हमारे बीच में कम्युनिकेशन का, और ये कम्युनिकेशन आप किसी तरह से भी कर सकते हैं। आप टेक्स्ट मैसेज के थ्रू कर सकते हैं, आप इमेजेस सेंड कर सकते हैं, आप वीडियो सेंड कर सकते हैं, आप ऑडियो सेंड कर सकते हैं। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनिक मेल बोलते हैं ईमेल को, एक ये क्या है, कम्युनिकेशन का तरीका है। नाउ अब ईमेल एड्रेस है, तो ईमेल करने के लिए हमें सबका ईमेल एड्रेस चाहिए होता है। जैसे अगर मान लीजिए वन यूजर यहां पे है, एक यूजर यहां पे, एक यूजर ये है, वन यूजर, ठीक है, सेकंड यूजर, ठीक है, फर्स्ट यूजर। अब मान लीजिए इन दोनों को कम्युनिकेट करना है, तो इन दोनों के पास अपना एक यूनिक ईमेल होगा, यूनिक ईमेल होगा, एड्रेस होगा, जिसे हम ईमेल एड्रेस बोलते हैं। यूनिक ईमेल होगा, एक सबका एड्रेस होता है जिसके थ्रू आप कर सकते हैं। जैसे आप मुझे मेल करना चाहते हो तो आपको मुझे मेरा ईमेल एड्रेस पता होना चाहिए, तभी तो आप मेल कर पाओगे। अगर मुझे आपको मेल करना है तो आपका ईमेल एड्रेस मुझे पता होना चाहिए। ठीक है, लेट सपोज इसका ईमेल एड्रेस हो सकता है X Y Z Gmail dot com. Gmail क्या है? जीमेल गूगल की ईमेल सर्विस है। जीमेल क्या है? गूगल कंपनी की ईमेल सर्विस है। जैसे इसका भी हो सकता है A B C at the rate Gmail dot com. ठीक है, ठीक है, और ये डोमेन नेम होता है बच्चे, ये डोमेन नेम होता है, इसको हम डोमेन नेम बोलते हैं। क्लियर? तो ईमेल एड्रेस क्या है? एक यूनिक एड्रेस है जिसके थ्रू हम ईमेल करते हैं एक यूजर टू अनदर यूजर। तो every email has a unique electronic post office box with a unique address. हर एक ईमेल जो लोग you, email use करते हैं उनका सबका एक ईमेल एड्रेस होता है और यूनिक ईमेल एड्रेस होता है।
On network where email can be sent. अगर ईमेल एड्रेस होगा तो आप मेल सेंड कर सकते हैं। तो बच्चों ये थी कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज इंटरनेट से रिलेटेड, तो आप याद रख सकते हैं और आपसे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। चलिए तो आगे चलते हैं। आगे आपको कुछ फुल फॉर्म्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म्स है, वन मार्क्स में क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं वन मार्क्स में कि एसएमएस का फुल फॉर्म क्या है, तो एसएमएस का फुल फॉर्म है शॉर्ट मैसेज सर्विस, कि एमएमएस का full form multimedia messaging service, HTTP का full form hyper text transfer protocol, HTTPS hyper text transfer protocol secure, FTP का full form file transfer protocol, SFTP का full form secure file transfer protocol, SCP का full form secure copy protocol, SMPT simple mail transfer protocol और P POP three post office protocol three, TCP transmission control protocol, SSL secure socket layer, SSH secure shell protocol. तो बेटा ये फुल फॉर्म्स आपके एग्जाम में आने के चांसेस हैं, तो वन मार्क्स में पूछे जा सकते हैं आपसे, तो इंपॉर्टेंट है ये सारी चीजें, ठीक है। अगर इन प्रोटोकॉल्स के बारे में पढ़ना है तो मैंने लेक्चर डिलीवर किया हुआ है, आप उनको वीडियोस को देख सकते हैं कि इंटरनेट प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं। तो मैंने डिफरेंट डिफरेंट प्रोटोकॉल्स पे बात की हुई है, उनका यूज कहाँ पे हम करते हैं, क्लियर। तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें क्या है, हमने बेसिक डेफिनेशंस और कुछ फुल फॉर्म्स देखे जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो इनको आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना है और अच्छे से समझना है। तो बच्चों क्लास अगर पसंद आती है तो लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में शेयर भी जरूर करें। और ऐसे ही कंप्यूटर एप्लीकेशंस की और भी क्लासेस आती रहेंगी जिसमें हम क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करेंगे अच्छे से, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए।